Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Hello नमस्कार दोस्तों, welcome to future first classes. आज हम जिस विषय वस्तु की चर्चा करने वाले हैं उससे आप भली भांति परिचित होंगे, ऐसा मुझे पूर्ण रूप से विश्वास है। वह है Teaching Aptitude. Teaching Aptitude और टीचिंग मेथड। सबसे पहले तो आप देखिए टीचिंग मेथड और Teaching Aptitude. दोस्तों, टीचिंग मेथड Teaching Aptitude का ही एक पार्ट है। Teaching Aptitude टीचिंग एग्जाम का Teaching Aptitude टीचिंग एग्जाम का इम्पोर्टेंट भाग है। दोस्तों, यदि अभी तक आपने FUTURE FIRST CLASSES के यूट्यूब चैनल तथा टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि कोई भी वीडियो मिस ना हो। दोस्तों, समय बहुत मूल्यवान है, इसलिए एक एक मिनट का ध्यान रखते हुए कंटेंट सॉलिड गागर में सागर के प्रकार का बनाया गया है, जो आपके लिए मील का पत्थर साबित होगा, ये मेरा आपसे वादा है। आइए अब हम टू द पॉइंट बात करते हैं। हम बात कर रहे थे कि Teaching Aptitude टीचिंग एग्जाम का इम्पोर्टेंट भाग है। यह इम्पोर्टेंट भाग क्यों है, इसको हम इस बिंदु की सहायता से समझ सकते हैं। दोस्तों, जो टीचिंग से संबंधित जो एग्ज़ाम हुए हैं उसमें जो Teaching Aptitude से संबंधित जो क्वेश्चन पूछे गए हैं या पूछे जाते हैं, उनका जो वेटेज है वो इस प्रकार है। सर्वप्रथम जो एनवीएस है, एनवीएस में पंद्रह से बीस क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पंद्रह जो क्वेश्चन, पंद्रह जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं, पंद्रह जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो पूछे जाते हैं आपके टीजीटी में। एनवीएस की बात करें तो पंद्रह क्वेश्चन टीजीटी में और बीस क्वेश्चन पीजीटी में। तो इस प्रकार पंद्रह से बीस क्वेश्चन एनवीएस में पूछे जाते हैं। दूसरे नंबर पर बात करें केवीएस। केवीएस में दस क्वेश्चन आपको टीजीटी में, वैसे तो टीजीटी में चालीस क्वेश्चन पूछे जाते हैं Teaching Aptitude से संबंधित, लेकिन उसमें से दस जो क्वेश्चन होते हैं वो मैथ के होते हैं। इस प्रकार बीस जो, जो आगे बीस क्वेश्चन है वो पीजीटी में पूछे जाते हैं। इस प्रकार जो केवीएस है उसमें दस से बीस क्वेश्चन पूछे जाते हैं।
आगे है आरपीएससी। आरपीएससी में जो पीजीटी का एग्ज़ाम होता है, जिसे हम फर्स्ट ग्रेड बोलते हैं, उसमें 10 क्वेश्चन पूछे जाते हैं Teaching Aptitude के। और जो टीजीटी का जो एग्ज़ाम होता है, जिसे हम सेकंड ग्रेड बोलते हैं, उसमें 20 क्वेश्चन Teaching Aptitude से संबंधित होते हैं। इस प्रकार जो आरपीएससी का एग्ज़ाम है उसमें 10 से 20 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आगे बात करें टेट, टीचर एलिजिबिलिटी जो टेस्ट है उसमें 10 से 15 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, चाहे वो लेवल फर्स्ट हो, चाहे वो लेवल सेकंड हो, चाहे वो सी टेट हो, चाहे वो एच टेट हो, चाहे वो रिट हो, चाहे वो आर टेट हो, उसमें 10 से 15 क्वेश्चन Teaching Aptitude के या टीचिंग मेथड के देखने को मिलते हैं। हम जिस सिलेबस की बात करने वाले हैं, जिस सिलेबस के बारे में हम चर्चा करेंगे, उस पर नज़र डालते हैं। पहला है nature of mathematics and important definitions, गणित की प्रकृति और महत्वपूर्ण परिभाषाएं। इससे लगभग एक क्वेश्चन हर एग्जाम में देखने को मिलता है। आगे है टीचिंग मेथड, शिक्षण विधियां हैं, उनमें 5 टू 7 क्वेश्चन हर एग्जाम में देखने को मिलते हैं। हम जिन शिक्षण विधियों के बारे में अध्ययन करेंगे उन पर नज़र डालते हैं। पहला है हर्बर्टीय विधि, दूसरा है समस्या समाधान विधि, तीसरा है अन्वेषण विधि, आगे है पर्यटन विधि, इसके बाद प्रोजेक्ट विधि, आगमन व निगमन विधि, अभिकर्मित अनुदेशन विधि और प्रयोगशाला विधि, आगे एंड फाइनल विश्लेषण तथा संश्लेषण विधि। इस प्रकार जो 9 टीचिंग मेथड है इनसे 5 टू 7 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। इसके बाद तीसरे नंबर पर सूक्ष्म शिक्षण, जिसे हम माइक्रो टीचिंग बोलते हैं, इससे भी लगभग एक क्वेश्चन हर एग्जाम में पुटअप होता है या देखने को मिलता है। आगे है लेसन प्लान, जो पाठ योजना है उससे भी एक क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है। यदि इन दोनों को मिलाकर जो बात करें, माइक्रो टीचिंग और लेसन प्लान, इन दोनों से लगभग एक क्वेश्चन तो एग्जाम में पूछा ही जाता है।
इसके बाद है शिक्षण उद्देश्य तथा ब्लूम का वर्गीकरण, इससे भी लगभग एक क्वेश्चन हर एग्जाम में पूछा जाता है। आगे है पाठ्यक्रम। पाठ्यक्रम में जो सीटेट का एग्जाम होता है उसमें एक क्वेश्चन डेफिनेटली पूछा जाता है और जो अदर्स एग्जाम है उसमें लगभग पूछा भी जाए और ना भी पूछा जाए। आगे है मूल्यांकन एवं मापन, इससे लगभग एक क्वेश्चन हर एग्जाम में देखने को ही मिल ही जाता है। आगे है उपचारात्मक शिक्षण, इससे भी लगभग एक क्वेश्चन हर एग्जाम में पूछा जाता है। इसके बाद है शिक्षण की समस्याएं। शिक्षण की समस्याएं से मोस्टली एक क्वेश्चन हर एग्जाम में पूछा जाता है। एंड लास्ट एंड फाइनल शिक्षण सहायक सामग्रियां, इससे लगभग एक से दो क्वेश्चन आपको हर एग्जाम में देखने को मिलते हैं। दोस्तों, आपको किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम हो या सुझाव हो तो आप classes future first at the rate Gmail dot com पर आप मेल भेज सकते हैं। एक रिक्वेस्ट है दोस्तों, यदि अभी तक आपने FUTURE FIRST CLASSES के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, दोस्तों के साथ अधिक से अधिक शेयर कीजिए। दोस्तों, सब्सक्राइब करना क्यों आवश्यक है, इसको हम एक बार समझते हैं। जो यूट्यूब की जो पॉलिसी है, जो न्यू पॉलिसी अभी आई है, उसके अनुसार यदि आप किसी वीडियो को लाइक या सब्सक्राइब नहीं करते हैं तो अगली बार शायद उस वीडियो को सर्च ना कर पाएँ, क्योंकि यूट्यूब को यह लगेगा कि जो वीडियो आपने देखी है उसमें आपका इंटरेस्ट नहीं है, उस चैनल के बारे में आपका कोई इंटरेस्ट नहीं है। और सेकंड जो बात है, यूट्यूब आज के टाइम में कुंभ का मेला है, यहाँ पर हाथ बिछोड़ने के बाद दोबारा मिलें इसकी कोई गारंटी नहीं है। काफ़ी ज़्यादा वीडियो हैं, काफ़ी ज़्यादा कंटेंट हैं, तो एक बार यदि आपका हमारा हाथ बिछुड़ गया तो आप हमसे दोबारा मिलें इसकी कोई गारंटी नहीं है। और फाइनल जो बात है, आपके लाइक और सब्सक्राइब करने से जो हमें जो एनर्जी मिलती है उसको हम अपने शब्दों में बयान नहीं कर सकते। इसलिए आप जो FUTURE FIRST CLASSES है उसके यूट्यूब चैनल तथा टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। टेलीग्राम चैनल पर काफ़ी ज़्यादा पीडीएफ डलती रहती हैं जो यूट्यूब पर डालना संभव नहीं है, इसलिए टेलीग्राम चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए आप। Thank you for enjoying mathematics with FUTURE FIRST CLASSES. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, और हम जो जिस पाठ्यक्रम के बारे में चर्चा की है उसके बारे में हम चर्चा करेंगे, जहां से पहले प्रश्न एग्जाम में पूछे गए हैं, कुछ नए क्वेश्चन आने की संभावना रखते हैं। इसी आशा और उम्मीद के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। जय हिंद, जय भारत।